नमस्कार साथियों, आपके मन में एक क्वेश्चन आ रहा है, जैसे ही आपने ट्वेल्थ का एग्जाम दिया, ट्वेल्थ का रिजल्ट आया, अब क्या करें? क्योंकि अगर आप बेल्ट की नौकरियों में जाना चाहते हैं, बेल्ट की जॉब में जाना चाहते हैं तो आप चले जाएँ, लेकिन अगर आपको बनना है टीचर तो हम क्या करें? एक है BSTC और दूसरा एग्जाम होता है पीटीटी। इनमें से किसका चॉइस करें? क्या हम BSTC डीएलएड करें या हम बीएड करें? इन्हीं सवालों को लेकर आज हम ये लेकर आए हैं आपके लिए 10 मिनट की छोटी सी क्लास। दोस्तों, BSTC क्यों करें, डीएलएड कोर्स का क्या है हमें फायदा, अध्यापक बनने का शॉर्टकट जो इलाज है वो क्या मिलेगा या शॉर्टकट क्या है। दोस्तों एक बार सभी साथी इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और जो नए साथी आ रहे हैं, ट्वेल्थ पास ही है लगभग, क्योंकि BSTC हो या पीटीटी का एग्जाम देने वाले, या तो ट्वेल्थ पास या ग्रेजुएशन पास है, तो ग्रेजुएशन पास तो करेंगे पीटीटी की, लेकिन जो ट्वेल्थ पास है वो करेंगे BSTC की, जो आगे एग्जाम होना है इस साल के लिए। तो मित्रों यहां पर देखिए जानकारी हम कंप्लीट देंगे, उससे पहले आप सभी साथी अधिक से अधिक शेयर करो और कमेंट करके बताओ कि आपने कितने मित्रों को ये वीडियो शेयर किया है। एक आपके शेयर से बहुत सारे मित्रों का फायदा इससे हो सकता है। दोस्तों चलिए मित्रों देखिए, आपने ट्वेल्थ किया है और आपके सामने ये रहा जो क्वेश्चन कुछ दिमाग में आपके चल रहे हैं। देखिए आपने अगर जैसे आपको इंजीनियरिंग लाइन में जाना है तो आप चले गए, आपको बेल्ट की नौकरियां आर्मी, एयरफोर्स, नेवी या बीएसएफ, सीआईएसएफ में जाना है तो आप उधर चले गए। अब आपको करनी है कॉलेज। कॉलेज अगर आपका रूटीन है कि मैं कॉलेज जाऊंगा, कॉलेज जाने के बाद बीएड करूंगा, बीएड करने के बाद मैं 4-5 साल 10 साल तैयारी करूंगा और अध्यापक बन जाऊंगा, यही है कॉलेज करोगे तो। तो देखिए पहले क्वेश्चन देखिए, ट्वेल्थ बाद क्या आप अध्यापक बनना चाहते हैं, कम समय में जॉब प्राप्त करना चाहते हैं, या प्रतियोगिता के दौर में कम प्रतियोगी छात्रों के साथ आप कंपटीशन एग्जाम देकर जल्दी से नौकरी प्राप्त करना चाहते हैं? ये ऐसे सवाल है जो शायद ही आपने सोचे होंगे, क्योंकि अभी आपने वो स्तर ही पास किया है जहां से आपने प्रतियोगिता का दौर देखा ही नहीं है। दोस्तों अब आपके सामने प्रतियोगिता का दौर है वो शुरू होगा। समझिए दोस्तों, समझिए, एक एक चीज को हम समझेंगे यहां पर। चलिए देखिए BSTC क्यों करें, इसको लेकर मैं आपके सामने एक जानकारी दे देता हूं। देखिए BSTC basic school teaching certificate, देखिए BSTC या डीएलएड एक ही चीज है, ये एक ही चीज है। BSTC का एग्जाम होता है। मित्रों छोड़ना मत, पीटीटी और BSTC में आपको जो अंतर है ना वो बता दूंगा कंप्लीट, जिससे आपको आसानी से समझ में आ जाएगा कौन सी डिग्री में हमें भाग लेना है।
एक ही चीज है, DElEd, diploma in elementary education, प्राथमिक शिक्षा के लिए डिप्लोमा दिया जाता है। प्राथमिक शिक्षा मतलब कक्षा एक से पांच तक के आपको अध्यापक बनाए जाते हैं अगर आपने BSTC किया, डीएलएड किया है दोस्तों। ये दोनों एक ही चीज, आप चाहे BSTC करो डीएलएड करो, अलग-अलग नाम निकाल दिए दो इसके, डिग्री एक ही है, ये ये डिप्लोमा एक ही है दोस्तों। अब देखिए यहां से जो ये तीन नीचे कथन लेकर आया हूं ना, यहां से आपका जो संशय है वो कंप्लीट खत्म हो जाएगा। अब देखिए यहां से जो साथी ट्वेल्थ पास है उनके लिए दो चीजें, एक BSTC कर सकते हैं, दूसरा पीटीटी का एग्जाम दे सकते हैं। पीटीटी का एग्जाम जिसे चार साल का हमें बीएड मिलता है चार साल में, और BSTC में दो साल के अंदर हमें BSTC का डिप्लोमा मिल जाता है। और जिन साथियों ने ग्रेजुएशन कर लिया है, जिन साथियों ने ग्रेजुएशन कर लिया उनके सामने सिर्फ पीटीटी है, क्योंकि तीन साल तो उन्होंने पहले खराब कर दिए कॉलेज में, अब उनके दो साल की बीएड की डिग्री, कुल पांच साल। अब ट्वेल्थ पास अगर आप पीटीटी में जाएंगे तो चार साल लगेंगे, अगर ट्वेल्थ बाद आप BSTC में जाएंगे तो आपको दो साल लगेंगे। ये साल देखिए मैंने सभी को गोल घेरे में डाल दिया है। पीटीटी ट्वेल्थ बाद करते हैं तो चार साल, ग्रेजुएशन बाद करते हैं तो तीन साल कॉलेज के, दो साल किसके हो गए बीएड के, तो पांच साल। और BSTC ट्वेल्थ बाद सीधा BSTC एग्जाम दो, दो साल के अंदर आपके पास डिप्लोमा और आई भर्ती लग गए जॉब। ये चीजें अब आपको चुनाव करना है, फायदा किसमें आपको घाटा किसमें, समझ गए। अब देखिए यहां पे आपके सामने है ट्वेल्थ बाद पीटीटी परीक्षा और स्नातक बाद पीटीटी परीक्षा, समझे आप। पीटीटी के बाद अगर आप पीटीटी में जा रहे हैं, मेरिट के आधार पर आपको कॉलेज आवंटित होगा ट्वेल्थ बाद वाली में, चार साल की आपको डिग्री होगी जिसमें कॉलेज के साथ बीएड भी आपको दी जाएगी, तीन साल कॉलेज एक साल बीएड। उसके बाद आप अध्यापक ग्रेड थर्ड लेवल द्वितीय यानी कक्षा छह से आठ तक अध्यापक ग्रेड थर्ड, जो रीट बोल रहे हैं ना, रीट में लेवल द्वितीय के अध्यापक बनेंगे। इसके अलावा सेकंड ग्रेड है ना, सेकंड ग्रेड शिक्षक भर्ती आती है, उसका एग्जाम दे सकते हैं। अगर आप स्नातक बाद पीटीटी परीक्षा देते हैं, मेरिट के आधार पर आपको कॉलेज आवंटित होता है, वही सिस्टम है। दो साल की डिग्री होती है बीएड की। देखिए कॉलेज यानी स्नातक आपने किया, तीन साल लगे, अब दो साल की ये बीएड डिग्री होगी तो तीन दो पांच साल हो गए। और अगर ट्वेल्थ बाद पीटीटी दिया तो बीएड आपको चार साल में मिल जाती है। सेम चीज है अध्यापक ग्रेड थर्ड यानी रीट है आपकी, उसमें लेवल द्वितीय के अध्यापक बनेंगे या सेकंड ग्रेड शिक्षक जॉब है वो आप प्राप्त कर सकते हैं। तो ये तो हो गया ट्वेल्थ बाद करते हैं तो चार साल में बीएड मिल रही है। ग्रेजुएशन बाद में आप कॉलेज में एंजॉय करना चाहते हैं, घूमना चाहते हैं और फिर बीएड करना चाहते हैं तो एक साल खराब होगा आपका।
ये तो हो गई पीटीटी। हम बात कर रहे हैं आज सिर्फ और सिर्फ BSTC की। 12th बाद BSTC परीक्षा होती है और लगभग आपके होने वाली है कुछ ही दिनों में। जैसे 12th बाद BSTC एग्जाम होता है, वो एग्जाम अगर आप देंगे तो मेरिट के आधार पर आपको कॉलेज आवंटित किए जाएंगे। मेरिट के आधार पर क्या मिलेंगे आपको? कॉलेज मिलेंगे, समझ गए। फिर 2 साल की आपकी डिग्री रहेगी और जैसे डिग्री मिलती है उसके बाद अध्यापक ग्रेड थर्ड यानी रीट या किसी अन्य राज्य के जो साथी देख रहे हैं तो वहां पे जो थर्ड ग्रेड भर्ती होती है उसकी बात कर रहे हैं। रीट में लेवल प्रथम के आप अध्यापक बनेंगे। ये तो है लेवल प्रथम सिर्फ आपके BSTC डिग्री के साथ, 12th प्लस BSTC. अगर आप अध्यापक ग्रेड थर्ड बनना चाहते हैं तो उसके लिए आपको बीएड चाहिए। बीएड दो तरीका है, एक तो 12th बाद PTET से प्रवेश करो, 4 साल में बीएड होगी। एक आप कॉलेज करो, ग्रेजुएशन करो अपनी 3 साल, उसके बाद PTET में प्रवेश लो तो 2 साल की डिग्री होगी। आ गया समझ में? यह चीज है। अब देखिए कि मैंने एक चीज बोला था कि इस प्रतियोगिता के युग में कम प्रतियोगी छात्राओं के साथ, छात्रों के साथ हम जल्दी से अध्यापक कैसे बन सकते हैं, तो ये भी आपके सामने मैं निचोड़ रख देता हूं। यहां से बात करता हूं सिर्फ मैं यहां पे राजस्थान की। राजस्थान में वर्तमान में रीट एग्जाम हुआ है। यहां पर बात करूं लेवल प्रथम की, यहां पर बात करूं लेवल द्वितीय की। पहली बात, यहां पे 2 साल की डिग्री है, यहां पे 4 या 5 साल की डिग्री है, समझ गए। यहां पे जो प्रतियोगी छात्र है उनकी संख्या 3 लाख, यहां पे जो प्रतियोगी छात्र है उनकी संख्या 10 लाख। अब एवरेज ये मानकर चलते हैं कि जो भर्ती चल रही है उसी के अकॉर्डिंग, जो 48,000 की भर्ती चल रही है उसमें जो विज्ञप्ति में पद आए हैं वो है आसपास 21,000 के आसपास। अब बच्चे कितने? 21 वहां से चले गए तो बच्चे कितने? 27,000। तो यहां पे होंगे 27,000। अब देखिए, एक तो 10 लाख विद्यार्थियों में से 27,000 ले रहे हैं, एक 3 लाख विद्यार्थियों में से 21,000 विद्यार्थी ले रहे हैं। कंपटीशन है कहां? यहां है कंपटीशन। और कहां नहीं है? लेवल प्रथम, यानी कि BSTC धारियों के पास, जिन्होंने BSTC किया है बहुत आसानी से अपनी जॉब प्राप्त कर सकते हैं। इसलिए बोलता हूं आगे एग्जाम होना है, BSTC कीजिए, कंप्लीट BSTC कीजिए। अब यहां पे कंफ्यूजन होगा आपके कि सर आपने एवरेज तो बता दिया, लेकिन ये 27,000 तो अलग-अलग विषयों के हैं। तो मित्रों आप अगर एसएस से हैं, आर्ट से हैं तो 3 लाख और आपको 3 लाख होंगे और आपके पद यानी 3 लाख स्टूडेंट रहेंगे एसएस के, और उनमें से मात्र तीन लाख एसएस सामाजिक विज्ञान की बात कर रहा हूं, हिंदी अंग्रेजी की बात नहीं कर रहा हूं, और पद मिलेंगे आपको पांच हजार। यहां पर तीन लाख पर इक्कीस हजार पद, और इससे पहले जो रद्द हुई थी ना, वहां पर पंद्रह सोलह हजार ज्वाइनिंग भी ले चुके लेवल प्रथम में, समझे आप। ये है दोस्तों। अब यहां से आपको खुद को सोचना है, फिर भी डाउट है तो कमेंट करो। लेकिन एक जानकारी देखिए, ये चीज अगर आप चाहते हैं कि मैं इस बार BSTC का जो एग्जाम हो रहा है वो दूं और मेरे 450 से प्लस नंबर आए, मुझे कॉलेज मिले और मैं BSTC दो साल के अंदर करके और अगले दो साल में अध्यापक बनूं, यह अगर आपका सपना है या अभी बना है या बन रहा है या कंफ्यूज में हो, तो ये टारगेट ले लो। साथ में अगर दो साल है, दो साल बाद हमारा BSTC हो जाएगा, उसके बाद अगर अध्यापक बन गए तो कॉलेज करो, बीएड करो, आगे की तैयारियां करते रहना। जॉब लग जाते हैं तो हम ना तो कुछ घर से लेते हैं, घर वालों को देते हैं और अपनी तैयारी अच्छी तरह से कर पाते हैं। तो देखिए BSTC का जो सिलेबस है उसमें 200 क्वेश्चन आते हैं और 600 अंक का रहता है। एक क्वेश्चन तीन अंक का रहता है, याद रखना, एक क्वेश्चन तीन अंक का रहता है। इसमें कुल 600 और 600 में से साढ़े चार सौ अंक अगर आप लेकर आएंगे तो आपको कॉलेज मिलेगी। अब देखिए एक रिकॉर्ड यहाँ पे, राजस्थान में लगभग छब्बीस हजार के आसपास हर साल BSTC सीटें हैं। छब्बीस हजार सीटें राजस्थान के अंदर, छब्बीस हजार सीटें हैं। अब यहां पर कम से कम छात्र जो एग्जाम देंगे तो उनकी संख्या रहेगी चार लाख के आसपास। मिलने कितने वालों को है? सिर्फ छब्बीस हजार। और यही भाग्य है, यही छब्बीस हजार लोग हैं जो सबसे पहले नौकरी को प्राप्त करते हैं। तो अगर चार लाख में से पहले छब्बीस हजार में आपको स्थान बनाना है तो ये सिलेबस आपको पढ़ना है। और कहां से पढ़ना है? तो आज शाम से ही क्लासेस शुरू हो रही है रीजनिंग की, उनको अटेंड करना ना भूलें। देखिए सिलेबस है, जीके के 50 परसेंट आएंगे, रीजनिंग के 50 परसेंट आएंगे, टीचिंग एप्टीट्यूड शिक्षण अधिक्षमता जिसके बारे में मैं ऐसे क्वेश्चन करवा दूंगा, लगभग 700 या 800 क्वेश्चन दूंगा, उनसे बाहर एक क्वेश्चन नहीं जाएगा, 50 परसेंट आएंगे। लैंग्वेज में हिंदी या संस्कृत में से एक लेनी होगी और इंग्लिश आपकी कंपलसरी रहेगी। इंग्लिश के 20 परसेंट आएंगे, हिंदी और संस्कृत में से अगर आप हिंदी लेते हैं तो 30 परसेंट, अगर आप संस्कृत लेंगे तो भी 30 परसेंट, जो भी एक लेंगे उनमें से 30 परसेंट आएंगे। नेगेटिव मार्किंग आपके यहाँ पे नहीं रहेगी, किसी भी प्रकार की कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, जिससे आसानी से आप इस एग्जाम को पार कर सकते हैं दोस्तों। समझ गए यहाँ पे ये सिलेबस, ये परीक्षा पैटर्न है। अब जो मैंने यहाँ पे आपको चीज बताई थी वो शायद आपको समझ में आ गई होगी कि 12th बाद अगर जिन साथियों ने 12th किया है उसके बाद वो BSTC करेंगे तो 2 साल में होगी, कॉलेज करेंगे तो 3 साल प्लस 2 साल किसके, बीएड के, अध्यापक बनने वालों के लिए, तो कुल कितने हो गए, 5 साल। अगला है कि पीटीटी से सीधे 12th पास, आप यहाँ 12th के बाद कॉलेज कर रहे हैं ना यहाँ पे, तो 3 साल जुड़ गए इसके। अगर आप सीधे पीटीटी में जाते हैं यहाँ से तो 4 साल की डिग्री होगी, जिसमें आपको कॉलेज प्लस बीएड दोनों दिया जाएगा। एक 2 साल में आप डिग्री लेकर आ रहे हैं, एक 5 साल में डिग्री लेकर आ रहे हैं, एक 4 साल में डिग्री लेकर आ रहे हैं। और ये कंपटीशन हर साल 3 से 4 लाख, 3 से 4 लाख अभ्यर्थी बेरोजगारों की श्रेणी में राजस्थान में बढ़ रहे हैं। तो एक साल अगर आप पहले करते, 2 साल पहले करते, तो आप कितनों से पहले आ जाते हैं और जल्दी जॉब प्राप्त कर सकते हैं, ये आपको सोचना है। बाकी अब भी कोई डाउट है आपको BSTC और PTET को लेकर तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करो। और जिन साथियों ने शेयर आज नहीं किया ना, देख लेना मेरे साथी हो तो शेयर करो, आपका भाई हूं मैं, अधिक से अधिक शेयर करो और सभी साथियों तक पहुंचा दो, जिससे वो भी इस जानकारी को प्राप्त करें और वो भी अपना भविष्य आसानी से चुने। कोई भी डाउट कमेंट करना। और बाकी इंस्टाग्राम मैंने यहाँ पे दे रखा है आपके लिए, देखिए यहाँ पे नीचे दिखाई दे रहा होगा इंस्टाग्राम आईडी, वहां पर जाकर आप मैसेज कर सकते हैं। आप सभी साथियों को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।